हेलो फ्रेंड जै मातादी फ्रेंड आज देखिए जीरो से लेके एक साल के बच्चे का बूट लेके आई हूं में बहुत ही संदर डिजाइन है बहुत ही जल्दी भी बन जाता है आप आदे घंडे में दोनों बूट बनाके कंप्लेट कर लेंगे तो यहां सोल से इसको बनान बनाना बताया है यहां सोल में हम इस पे 47 फंदी डालेंगे और इसको 4 धरिया ऐसे ही उल्ट बनाइगे उसके बाद फिर छे थारिया 6 चार स्लाइँ हम बनाएंगे सीधी उल्टी सीधी उल्टी और अगर आपके पास एसी मोटी वाली उन है तो आप सेम बना लिजी अगर इससे दूसरे वाली बारीक वाली उन है तो 51 फंदे डालके फिर आपको इसको सेम बैसे ही बनाना है आगे तक तो चलिए फ्रेंड इसको स्टार्ट करते हैं बनाना बहुत ही सुंदर बूट यह मैं एक कलर से बना रही हूं तो इस पर मैंने सिंगल धागे से 47 फंदे डाले है फ्रेंडे मून थोड़ी मोटी है इस तरीके से अगर आपके पास दूसरी वाली हून है तो यहां पर 51 फंदे डाल लीजिए और बाकी हम आगे सेम ही बनाएंगे इसके बाद पर देखिए एक दो तीन चार धारियां हमने इसकी उल्टी उल्टी बना ली अब हम सीधी यह फिर बना लेंगे यह हम सीधी उल्टी ऐसे नहीं बनाएंगे देखिए सीधी हो गई है पूरी स्लाई 47 फंदों को हम पूरी स्लाई सीधी बना देंगे फिर अगली दिखाते मैं आपको अब देखिए पूरी स्लाई सीधी बना ली मैंने अब दूसरी स्लाई हम पूरी उल्टी बना लेंगे इस पे मैंने दस नंबर की स्लाई ली है यह तो अब दूसरी स्लाई हम पूरी उल्टी बना देंगे तीसरी स्लाई हम फिर पूरी सीधी बनाएंगे और चौती फिर दिखाते हुए अब देखिए फ्रेंड यहां पर मैंने चार सलाइयां बनाई हैं सीधी उल्टी आपकी दूसरी वाली होने तो यहां पर आप छे सलाइयां बना लीजिए उसके बाद हम इसका आदा आदा करेंगे और सेंटर के तीन फंदों का एक करेंगे तो देखिए ऐसे ह सतरह अठारह उननेश बीस इकिस बाइस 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 फंदे हम इस साइड बनाएंगे बाइस इस साइड और बीच के तीन फंदों पे हम पंदे घटाएंगे तो देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह 14 15 16 17 18 19 20 21 22 अब यह जो तीन फंदे हैं इनका हम एक फंदा बनाएंगे तो यहां से जो सेंटर वाला फंदा है ऐसे उतार देंगे ऐसे फिर अगले वाला फंदा ऐसे बना देंगे अब इन दो को हम इसके उपर से उतार देंगे इस तरह कैसे तो तीन का एक हो गया है अब अगले 22 बंदों को हम सीधा बनाएंगे और उल्टी स्लाइस की पूरी उल्टी बनाएंगे फिर अगली सीधी पर मैं फिर दिखाते हूं आपको कैसे करेंगे हम फिर से तीन का एक अब देखे अब फिर से हमने वैसे बनाना है एक दो तीन चार पांच छे शे शाट आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोहदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्निस पहले हमने 22 पंदे बनाए थे अब 21 बनाए और देखे यह वाली फली है जो तो इसको हम ऐसे स्लिप करेंगे और यह वाला फंदा हम बना देंगे और इन दो को अपर से उतार देंगे और अगले 21 पंदों को फिर सीधा बना देंगे इस तरीके से हम फंदे घटाते जाएंगे अब देखिए फ्रेंड इसमें मैंने 29 पंदे छोड़े हैं कि यह मोटी वाली होने तो अगर आपके पास दूसरी है तो आप यहां पे 35 पंदे या 37 पंदे छोड़ दीजिए 35 काफी है तो यहां पे मैंने इस साइड को एक, दो, तीन, चार, पांच, छी, साथ, आर, नौ, तस, क्यार, बारत, तीरत, चौदा फंदे साइड को, चौदा इस साइड को और बीच में एक है हमारा तो चौदा दूसरी अठाइस और एक 39 पंदे हैं और इस तरीके से हमने कम कर लिए हैं सभी फंदे अब देखे, अब हमने पूरी स्लाई उल्टी बनाने हैं अपनी साइड को क्योंकि अब हम कोई फंदा कम नहीं करेंगे तो यह पूरी स्लाई उल्टी बना लेंगे उल्टी स्लाई पे हम फिर यहां पे डोरी डालने के लिए होल बनाएंगे तो यह पूरी स्लाई में बना लेते हूं फिर उल्टी पे दिखाते हूं अब देखे उल्टी स्लाई पे आगे हम तो ऐसे पहला फंदाम ने उतारा जाली बनाई और फिर दो का एक कर दिया फिर जाली बनाई फिर से दो का एक कर देंगे पूरी स्लाई में ऐसे करेंगे जाली डौगा एक कर देंगे से जाली बनाएंगे जाली बनाएंगे छाली बनाएंगे तो अब हमने दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाते हुए चार धारियां यहां पर कम्प्लेट कर देनी है यह वाली है जाली से पहले है वह हमने पनी कॉंट करनी है इसके उपर हम चार धारियां बनाएंगे यह हमारी पहली धारी है दोनों साइड से हम इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे और मैं इस चार धारियां अपनी कंप्लेट कर लेती हूँ चार धारियां बनाने के बाद फिर बंद करना और शिलना बताऊंगे आपको देखे फ्रेंट एक दो तीन चार धारियां बना ली अब उल्टी स्लाई से हम इन फंदों को बंद कर देंगे सबी को ऐसे एक फंदा बनाएंगे पीछे बला उपर से उतार देंगे फिर अगला फंदा बनाएंगे पीछे बला उपर से उतार देंगे तो लास्ट तक हम सभी फंदों को ऐसे ही बंद कर लेंगे फिर मैं आपको सिलना बताऊंगी तो मैं बंद कर लेते हूं सभी फंदे यह देखिए ऐसे फंदे बंद होगे हमारे अब देखिए सीलेंगे हम इसको तो सीधी साइड ऐसे अंदर की साइड करेंगे देखिए और यहां से लेकी यहां तक इसको शिल देंगे दोनों साइर से अच्छे से मिला देंगे कि अच्का रूता है? कि अब देखिए यहां से यहां भी हम ऐसे ही इसको देंगे दोनों से दोनों साइड अच्छे से मिलाते हो और यहां आगे हम थोड़ी से यहां पर गुलाई देंगे इसमें ऐसे पकड़ेंगे और सिंगल धागे से ऐसे सिलते जाएंगे इसको कि अच्छे लेंगे और यहां पर हम इसको पका कर देंगे अब यहां से धागा कट करके मैं सीधा करके दिखाते हूं अब देखिए सीधा करेंगे हम इसको अब बोट्रेंड न्यूब बेबी से लेके एक डेड़ साल के बच्चे को आराम से आ जाएगा इस तरह के से इसकी बहुत ही संदर से पाती है एक बाद जरू ट्राई किजेगा इसको देखिए जब बच्चे को पॉंग डालेंगे ऐसे तो ऐसे फुला हुआ आई गाए ऐसे अच्छे से ऐसे साइड से दब गया है और इसमें डोरी डालके आप इसमें बच्चे को पना स पुलेंगे हम डोरी एह देखिए इस तरीके से हमने डवल करें यह एक साइड से ऐसे बल देते हुए इसको जितनी लंबी डोरी आपको चाहिए उतनी लंबी आपसमें लगा सकते हैं क्रोशिय से थी आप इसको बना सकते हैं वस ऐसे पकड़ चैसरू ऐसे फॉल्ड कर तो हमारी बहुत प्यारी सी डोरी भी बन जाएगी तो फ्रेंड एक वाज जरूर ट्राइ किजिए गाइस को तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू